आज बात करेंगे क्या हम mirror का combination यूज़ करके multiple images भी ले सकते हैं तो देखें पहले हमने क्या बात की थी जो light होती है वो reflect होती रहती है आप कितनी भी इसको reflect कर लिजी एक बार दो बार तीन बार पिछली वीडियो में हम देख चुके हैं तो multiple image भी इसी हिसाब से बनती हैं देखिए अगर आपके पास एक mirror है मालिजी इस तरह का एक mirror है और उसके सामने आप कोई चीज रख दें मालिजी एक coin आपने रख दिया तो आपको क्या दिखेगा इसके अंदर सिर्फ इस coin की एक image दिखेगी अगर आप इसके सामने खड़े हो जाएं तो आपको एक image दिखेगी लेकिन अगर आप इस तरह से combination यूज कर ले टू मिरर का यानि कि 90 डिगरी पे 25 डिगरी पे 60 डिगरी पे आप एक ये mirror है यहां पर फर्स्ट मिरर है ये सेकंड मिरर है दोनों को यहां से जोड रखा है त एक को ऐसे और एक को ऐसे लगा दिया अब इन दोनों के बीच में यहां पर कोई आपने coin रख दिया या आप खुद खड़े हो गए तो आपने क्या देखा कि इसमें भी और इसमें भी आपको कहीं तरह की images दीखेंगे दो तीन इस तरह से multiple images दीखेंगे तो ऐसा क्यों होता है क्योंकि जो light है वो reflect होती रहती है तो हमें हमारी जो आंखों में reflect होके light आती है तो कहीं image हमारे जो आंख में या हम कहें जो mind को signal मिलता है कहीं image जिसका मिलता है तो इसी तरह से आप observation करके देख सकते हैं इनको 90 degree पर रखके देखें फिर अलग अलग अंगल पे इनको करके रखें इसी तरह से माल लिजिए आप दो mirror जो हैं बिलकुल आपने सामने ले लिजिए बिलकुल parallel यानगी खड़े कर लीजिए आपने सामने ले लिजिए उनके बीच में आप एक candle को जल्ती हुई candle को ले लिजिए तो जल्ती हुई candle को जब आप लेंगे तो आप हैं आप ले सकते हैं आप बना सकते हैं mirrors का यूज करके तो multiple images हमारी काम करती हैं याने कि हम देख सकते हैं multiple images एक यूब्यक्ट की और यह जो combination end का यूज करके हम ले सकते हैं तो यह था हमारा multiple image तो thank you video देखने के लिए और ज्यादा वीडियो के लिए आप हमारे चैनल ग्यांगलों पे हमें subscribe कर सकते हैं thank you